हम लगातार देख रहे हैं वड़ोद्रा के अलग अलग हिस्तों में सेना के जवान रहात और बचाओं के कार में जुटे हुए हैं हम इनके साथ चल रहे हैं कोगि अंदर से जानकारी मिल रही है उसके मताबिक लोग फसे हुए हैं और उन तक मदद नहीं पहुँच पाई है ये जानकारी के बाद सेना के जवान यहां से अब नाओ के सारे अंदर जा रहे हैं और देखिए आगे भी कुछ लोग जा रहे हैं उसको देखना पड़ रहा है कि कहीं बीच में खड़ा या कोई और अन्य दिक्कत तो नहीं है तो उसको आगे से देखा जा रहा है पूरी कोशिस है उनको यहां से सुरक्षत निकाल करके ले जाया जाया और कई लोगों को इसके पहले भी निकालके ले जाया गया है तो इन चीड स्थितिमा पड़ सेना जवानों आदभूत कामगीरी ना द्रश्यों सामे आवे आछे अमारी टीम पण त्याउपस थीच्छे आर्मी नी जे कामगीरी थे रही चे त्या नजरे पड़ी रहा छे जे द्रश्यों त्या अनेक सोसाइटीयों घरो पाणीमा डुबेल आ अवे फसायला लोको चैमनों की विरित रेस्क्यू करवा मा आवे ते तमाम अब जो रहा चो बोट मां आर्मी नी टीम आर्मी ने अजवानों पहुंचिया खाध्य पदार्थों थीलाई दवा पहुंचाडी रहा चे जवानू आर्मी नी टीम साथे एबीप अस्मितानी टीम पण उपस्तित छे अने एक लोको नू आर्मी ए रेस्क्यू कर्यू चे जेलोको फसायला हता वडुद्रानी जे छिला बै दिवस्ती परिस्तिती हती अत्यांत भया नक परिस्तिती मा लोको त्यां रही रहा हता खाधा पिधा वगर, जीवन जरुर्यातनी चीज़वस्तो हो वगर औने एवा मा खाध्य पदार्थो औने दवा पहुंचाडी रहाचे आर्मी ना जवानू ज्यां कोई नती जई शक्यू तिया आर्मी ना जवानों पहुंचे आचा नेमनी साथे एबीपी असमितानी टीम पण उपस्तित छे अमारा समवदाता अभिशेक पंट्या उपस्तित छे आ प्रसंशनी अदभूत कामगीरी जुआ मली छे लोको जे आज राहत नी राहमा हता ए राहत आ आर्मी ना जवानों पहुंचा डी रहा छे अनेक लोकों नो रेस्क्यू करवा मावी उजे लोको छिला बै दिवस्तित फसाईला हता आधुनिक उपकरणों साथ आर्मी नी टीम पहुंचे ली छे आर्मी ना जवानों पहुंचे ला छे अने तमामने तरह से देखी ये लोग तयार हैं यहां पर जिनको जिनको रिस्कू किया जाएगा यह यह आल्ड़ी इनके पास यह जानकारी थी यहां पर की आर्मी यहां पहुचने वाली है देखे सामान बांद करके तयार हैं काफी समय से यह लोग इसले करीब 72 घंटो से यहां पर फसे तीन दिन से यह बता रहे हैं कि तीन फशेवेत और देखे यहां की हालत जरा राजिन्दर यह दिखाईएगा यह गाड़ियां जो डूबी हुई हैं यह कुछ पानी कम हुआ पहले और भी ज्यादा पानी था बता रहे हैं यहां के लोग की पहले फस्ट फ्लोर तक पानी था क कुछ पानी अब कम हुआ है लेकिन इसके बाद भी अभी भी आगे की और यहां से दिखाईएगा आगे की और जो गाड़ियां हैं वो सब हमको डूबी हुई दिखाई दे रही हैं यह आर्मी के लोग सबसे पहले इस छोटी बच्ची को लाया गया है और अब उसको जैकेट पहना ही जा रही है फैमिली के और लोग भी आ रहे हैं घर में ताला लगा करके आप लोग तीन दिन के बाद निकल पाए हैं महिला अब भी यहां पर हैं वो वो उनको यहां पर ला रहे हैं और तो रेस्क्यू करवा मा आवी रही हूँ छे वडूदरा मा जेलू को फसाया हता जमना घरो सुधी पाणी घुसी गया छिला त्रोण दिवस्तिया परिस्तिति मा ते उजी भी रहाया हता अने तेमनु रेस्क्यू करवा मा आवी रहाए उचे एकस्क्लूजिव द्रश्यों EBPS मित आपने बतावी रहाव उचे महिलाओ जमने हवे लाइव जेकेट पहराबवा मा आवी रहा चे एक नानी बाल की चे तैनू पर रेस्क्यू करवा मा आवी और हवे तमने सुरक्षिस थड़ पर लई जवा मा आव शे तो आखे आखा परिवार नूं रेस्क्यू करवामाविव करण के तमना घर, सुधी पाणी आवी गया चे चला त्रोण दिवस्तिया परिस्तिती मा हता वडोद्रा इंजी परिस्तिती हती लोको खाध्य पदार्थ वगर दवा वगर जी विराया हता आने त्यारे केंद्र सरकारे आर्मी नी टीम मोकली चे आर्मी ना जवानों दिल धड़क ओपरेशन करी रहाचे रेस्क्यू करी रहाचे आने अद्भूत प्रसंशनी अकाम गिरी बजावी रहाचे नाना बाड़कों और महिलानों रेस्क्यू करवाम आवी चे एक आखा परिवार ने रेस्क्यू करी हवे स्तलामस थड़ पर लई जवाम आवी रहाचे यहां से निकाल करकिया और अब यहां से बारेला आप लोगो कितने दिन से फसे हुए थे अंदर तीन दिन से अंदर ही फसे हुए थे थोड़ा सैसे घूज़ेगा पाड़ी आगर में कौन कोन है आपकी यह बच्ची लड़का है मिस्टर है अच्छा यह बहुए में और यह लड़की है तो तीन दिन से फसे हुए थे खाने पीने का दूद वेगर आए कुछ नहीं मिला हो का मैंनेज कर दिया था आ जाया है तो यह परिवार है जो बता रहा है कि तीन दिन से लोग फसे हुए थे और आप देखेंगे तो आपको यहां पर दिख जाएंगे यहांसे जो लोग हैं वो किसी तरह से यहांसे निकलने की कवायद कर रहे हैं ताकि किसी वी तरह से वह यहांसे बाहर निकल सके और for 72 घंटे फशे रहने के बाद यह लोग यहां से निकले हैं हमारे साथ में입니다 हैं इनसे भी बात करते हैं तो आप लोग कैसे 22 घंटे कैसे मैंस कि आप लोगों ने बड़ा मुश्किल रहा हो गया था पानी नहीं था पानी भी नहीं था और खाने के लिए पी कुछ भी नहीं था सब मैनेज किया तो इस बीस इस 22 घंटे में अब मदद पहुंची आपको आ अब आर्मी के लोग आये हैं तो मदद हमें पहुंची है अच्छा लग रहा है अभी सबके चेरे मुश्कान दिखाई पड़ रही है दादा की चेरे मुश्कान है तो यह पहली बार इस सोसाइटी मुआ या पहली भी कभी ऐसा देखा है तीन चार बार तीन चार बार आया इस बार ज्यादा है इस बार ज्यादा हुआ है और अभी हमको बता रहे हैं कि पानी जो है वो 6-7 तक था कल तक कल तक 7 फिट था हमारे गर में भी चाहर 2,5-3 फिट था घर के अंदर था सोफा फ्रीज वासिंग मसीन सब गया यह यहां के रहने वाले हैं जो बता रहे हैं कि क्या नुक्सान हुआ है क्या क्या तकलीफ उठाई है यहां से हम बाहर की और निकल रहे है और आर्मी के जवान हैं लगातार निकाल करके लोगों को ऐसे ही बाहर ला रहे हैं और उसके बाद फिर से जा रहे हैं ये सलसला लगातार जा रही है और ये जो जिस तरह से रिस्क्यो आपरेशन चल रहा है उससे लोगों के जहन में एक उमीद है कि वो सुरक्षित यहां से निकल सकेंगे, चोकि हालात अभी भी सामान से बहुत पीछे हैं। नाना बाळको महिलाउनु रेस्क्यु हात धरवं में आवी रहीुँचे, देव्दूत साभित हिरा अछे आर्मी ना जवानु अकोटा विस्तार ना द्रश्यों के जियां आर्मी ए रेस्क्यु ओपरेशन हाथ धर्युचे, ए ब्रश्यों जोओ आज सोसाइटी कहवातो पौ सुधी लोको ना घरो सुधी पानी घुसी गाया चे लोको उपर ना माड़े रहवा माटिया त्रोंड दिवस मजबूर बनेया सोफा फ्रीज वाशिंग मशीन जे महिला जना विराया हता है अनुसार तेमनी बद्धीज गरवकरी पलडी गई छे लाखो नू नुकसान तेमने एक आशानी किरण ए जागी जारे आर्मीनी टीम पहुँची अने तेमनु रेस्क्यू करियो अने तेमने अम थयू के हवे क्या एक सरामस थाड़े आश्रों मढशे अने जारे पन आ पाणी औसर शे त्यारे तेओ घरे आवशे अने जे नुकसान थयू छे जे परिस्तिती घरनी ए ठीक करशे तो आर्मीनी टीम देव दूत बनी छे हेल्पलाइन पर जिया जिया थी तेमने फोन आवे छे जिया मदद मांगवा मा आवे छे ते जग्याए केंद्र सरकारे मोकली ली आ आर्मीनी टीम पहुँचे छे अने आ तवाम जे फसाईला लोको छे जे बौत् कर लाग तामने केवी रिते काढ्या ए विशे पन तेमने अमारी टीम साथे वाच्चित करी अने तेमने कहिऊ के दूद घटी गयो हतू पीवानू पाणी नहतू अनाज नहतू कोई जीवन जरूर्यात नी प्रात्मिक वस्तू नहती अने एवामा एमने आ त्रोण दिवस परिस्तिमा दर वर्षे पाणी भराये चे चोक कस्ती परंतु आ वखते जे पाणी भराये उचे ए बउब भया नक हतू एवी वाधपणा महिला अमारी टीम साथे कहता नजरे पड़या चे तो केंद्र सरकारे आर्मेनी टीम मोकली चे अने अत्यारे वडोद्रा नी जे नुकसान थायू छे लोको हवे जारे जारे पाणी उसरे आछे त्यारे पोतानों जे मालसामान पलडी चुकियो छे तैने सुकवता तैने साफ करता नजरे पड़या चे अने हज्जु पन तेमनु जन जीवन सामान्य थता पुर्ववत थता एक अठवाड़यानों समय पते आर्मीनी टीम फेरा करी रही छे अने लोकोनु रेस्क्यू करी रही छे आ अन्य द्रश्यो अबजुरा आछो आ ए रोड़ना द्रश्यो छे ज्यां आ गाडियों खोटकाईली पड़ी छे ज्यां आ अत्यारे पार्क थायली पड़ेली छे